नमस्कार दोस्तों, kathamanch में आपका स्वागत है। एक समय की बात है, एक पत्थर का कारीगर, पत्थर बनाने वाला एक शिल्पकार अपनी लंबी यात्रा के बाद किसी छायादार वृक्ष के नीचे विश्राम के लिए बैठा हुआ था। अचानक उसे सामने एक पत्थर का टुकड़ा दिखाई दिया। उस शिल्पकार ने उस सुंदर पत्थर के टुकड़े को उठा लिया, सामने रखा और औजार के थैले से छैनी हथौड़ा निकालकर उसे तराशने के लिए उसने जैसे ही पहली चोट की, पत्थर जोर से चिल्ला पड़ा, मुझे मत मारो, मुझे मत मारो, मुझे छोड़ दो, मैं जैसा हूँ मुझे वैसा ही रहने दो। शिल्पकार ने उस पत्थर के टुकड़े को छोड़ दिया और फिर अपनी पसंद का दूसरा पत्थर का टुकड़ा उठाया और उसे अपने छैनी हथौड़ों से तराशने लगा। कुछ ही देर में उसने उस पत्थर को तराश कर एक सुंदर युवती की प्रतिमा में तब्दील कर दिया। वह मूर्ति बनाकर फिर आराम करने लगा। तभी वहाँ से एक राहगीर गुजरा। राहगीर पास में ही नगर का एक कला प्रेमी सेठ था। उसने जैसे ही युवती की प्रतिमा को देखा तो शिल्पकार से उसकी कीमत पूछने लगा। शिल्पकार ने उस मूर्ति के दाम दो सोने के सिक्के बताए। सेठ को प्रतिमा पसंद थी। उसने तुरंत दो सोने के सिक्के निकाले और शिल्पकार को दिए और मूर्ति लेकर अपनी राह चला गया। इस घटना के कुछ सालों बाद उस शिल्पकार का नगर में जाना हुआ। वहाँ जाकर उसे पता चलता है कि राजा के पास एक बहुत सुंदर प्रतिमा है, जिसकी प्रतिकृति बनाने के लिए राजा ने इनाम की घोषणा की है। शिल्पकार भी इनाम की बात सुनकर राजा की प्रतिमा को देखने के लिए पहुँच जाता है। वहाँ जाकर वह देखता है कि यह तो उसी की ही बनाई हुई वह प्रतिमा है। शिल्पकार ने राजा से कहा कि वह हूबहू ऐसे ही प्रतिमा और बना देगा। राजा को आश्चर्य हुआ। राजा ने कहा कि इतनी अनमोल प्रतिमा की नकल बनाना आसान बात नहीं है। मैंने इसे दस हजार स्वर्ण मुद्रा देकर खरीदा है। अब आश्चर्यचकित होने की बारी शिल्पकार की थी। उसने राजा से तो कुछ नहीं कहा, लेकिन मन ही मन सोचने लगा कि देखो, इन दो सिक्कों के मूल्य की मूर्ति का मूल्य अब क्या से क्या हो गया है। और उसे वह पत्थर भी याद आया जिसने रोक कर शिल्पकार से खुद को छोड़ने के लिए कहा था और कहा था कि मैं जैसा हूँ मुझे वैसा ही रहने दो। शिल्पकार दोनों पत्थरों के बारे में सोचने लगा कि देखो, एक पत्थर ने स्वयं को तराशने से मना कर दिया था, ना जाने वह अब किस हाल में होगा, जबकि यह पत्थर छैनी हथौड़ी की हजारों ठोकर खाकर भी आज कहाँ से कहाँ पहुँच गया है। ऐसा सोचते सोचते शिल्पकार ने फिर से वैसे ही एक सुंदर प्रतिमा तैयार कर दी। राजा ने उसे मुंह मांगा इनाम दिया।
मित्रों, यह कहानी हमें सीख देती है कि हमारी ज़िंदगी में आने वाली समस्याओं, तकलीफ़ों को हमें सहन करना चाहिए। हमें हमारे शिल्पकार को पहचानते आना चाहिए। कई बार हमारे शुभचिंतक, हमारे माता-पिता, शिक्षक, मित्र, रिश्तेदार हमें सलाह देते हैं, मार्ग बतलाते हैं, लेकिन हम प्रारंभिक परेशानियों को देखकर पहले पत्थर की भांति मार्ग छोड़ देते हैं। हमारे शुभचिंतक, हमारा भला चाहने वाले हमारी बुराइयों के बारे में हमें बताते हैं तो हमें बुरा लगता है। जब कोई हमारी बुराइयों के बारे में हमें बताता है तो हम चाहते हैं कि ये लोग हमसे दूर हो जाएं। लेकिन एक अच्छी मूर्ति बनने के लिए, एक साधारण से पत्थर को मूर्ति में तब्दील होने के लिए अपने गैर ज़रूरी हिस्सों को काटना छाटना पड़ता है। अर्थात हमारी जो बुराइयां हैं, हमारे में जो अवगुण हैं, हमें उन्हें ख़त्म करना होगा और उनको ख़त्म करने का काम हमारे अच्छे शिल्पकार करते हैं, हमारे अच्छे शुभचिंतक करते हैं, हमारे मार्गदर्शक करते हैं, हमारे माता-पिता करते हैं। अगर हम दूसरे पत्थर की भांति अपने शिल्पकार को पहचान लें, अपने शिल्पकार को सम समर्पित कर दें, उसके छैनी हथौड़ों की मार को सह लें, तो निश्चित ही हम भी एक साधारण पत्थर से एक सुंदर मूर्ति में तब्दील हो सकते हैं। हमारी इज्जत बढ़ सकती है, हमारा सम्मान बढ़ सकता है, हमारी कीमत बढ़ सकती है। हम जीवन में जो पाना चाहते हैं वह पा सकते हैं।